कानूनी अपराध है। जहाँ तुम कानून ले आया, वहाँ तुम्हारा 800 का माल 8000 में होगा। समझ पा रहे हो? तो क्या करना है? सोशल, यानी सामाजिक ज़िम्मेदारी लीजिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी। और समाज, हम सोचते हैं कि हम गलती करें, दुनिया ना करे। जैसे तुम कार से जा रहे हो और तुमने चिप्स खाया, खिड़की खोला कार का, बाहर फेंक दिया, बाहर फेंक दिया। तुम सोचा कि अरे एक फेंकने से क्या हो जाएगा, समझ पा रहे बात को? अब फेंक दिए हम लोग बाहर। अब तुम्हारे जैसे दुनिया में हज़ारों लोग हैं, सब फेंक रहा है बाहर। तो उससे क्या होता है कि आप सुधरिए और अपने समाज को भी सुधारिए। गलती खुद मत करिए और दूसरे करने से भी रोकिए। ये आपका क्या है? रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ज़िम्मेदारी है। अब तुम नल खोल के छोड़ दिया है, सरकार कह रहा है पानी बचाओ, और तुम खुद ही नल खोल के पानी बाहर नहाए जा रहे हो। तुमको लग रहा है कि बात फ्री का पानी है, ठीक है। कंट्री क्या ज़िम्मेदारी है भाई, उसको समझाइए। अवेयरनेस, अवेयर रहिए, कहीं कोई आपको ठग भी ना रहा हो ना ठगाइए, तो अवेयर रहिए, तो लॉजिकल बनिए और बैलेंस बनिए। अभी नहीं किसी को सलाह देना, मारपीट कर लीजिए, ऐसा भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। होपफुल एंडिंग, एंडिंग कैसा होना चाहिए? उम्मीद का किरण दिखाइए कि भाई ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाएगा, और पॉजिटिव मूड में अंत कीजिए। ये नहीं कि नेगेटिव थॉट से अंत, नहीं, पॉजिटिव मूड मतलब पढ़े तो व्यक्ति खुश हो जाए। जैसे कोई निराशा व्यक्ति आ जाए और तुम उसको और निराश कर दो, अच्छा तुम्हारे से ऐसा हुआ, अब बचने का कोई चांस तुम्हारा नहीं है, अब तू गया काम से, तो व्यक्ति क्या हो जाएगा? फ्रस्ट्रेट कर जाएगा। तुम कितना भी क्राइम कर तुम बोलो ऐसा हो गया, आप हम है ना, चिंता करो, हम हैं, करवा देंगे सब। उसका हिम्मत आ जाएगा। तुम करो चाहे मत करो, लेकिन तुमने उसको बल दिया मैं तुम्हारे साथ हूं, तो क्या हो उसके अंदर हिम्मत आ जाए। मेरे पास बच्चा पढ़ने के लिए आता है, बोलता है अंग्रेजी बहुत कमजोर है सर, हम क्या बोलते हैं? सब हो जाएगा। बच्चा बोलता है नल्ला तुमको आता है, कुछ नहीं हो तुम्हारे से होगा, किसी काम के तुम नहीं हो, वो कल ही भाग जाएगा यहां से, बेकार दिल्ली आ गया हम। समझ पाए बात को? सत्य बातें करेगा वही, लेकिन उसको एक हाथ पकड़ने वाला चाहिए, उसके सर पे एक हाथ चाहिए। यानी आपको लॉजिकल चाहिए, बैलेंस चाहिए। आप ही हनुमान हो, आपको उड़ाने वाला आदमी चाहिए जब उड़ा दे। समझ पाए इस बात को? प्रेरणा दे, हर समय काम करे। हर व्यक्ति महान है इस, इस, इस पृथ्वी पर, कोई कम किसी से नहीं है। तो वही कह रहा है होपफुल एंडिंग, मतलब ऐसे का एंडिंग कैसा हो, होपफुल हो और पॉजिटिव मूड का हो। इसमें लिंक क्या होगा भाई? तो लिंक हुआ we can conclude, we can conclude in this way, in brief, in short, in conclusion.
ठीक है? अब लिख दिया हूँ पॉइंट्स टू रिमेंबर चार पाँच पे लिख उसको। पॉइंट्स टू रिमेंबर क्या लिखा हूँ भाई? इन एड एडिशनल एस्पेक्ट और एक्सटेंड अ पॉइंट जैसे किसी पॉइंट को बढ़ाना हो एक्सटेंड करना हो किसी पॉइंट कहीं भी तो आप इस लाइन को लिख करके आप अगला लाइन जोड़ सकते हो। ये लिंकिंग वर्ड दे रहा हूँ मैं। जैसे similarly likewise in the same way उसी प्रकार, बोल दो उसी प्रकार। फर्दर मोर मोर एवर बिसाइड्स इसके अलावा। तो हिंदी बोलते हैं ना, उसी प्रकार, इसके अलावा यह भी बात सत्य है। तो इस तरह से पॉइंट को आप याद करके लिंकिंग वर्ड को जोड़ सकते हो। तो किसी बात का दूसरा पुल बताना हो तो इस तरह के इंग्लिश वर्ड को आप जोड़ करके अगला वर्ड जोड़ सकते हो। Points to remember to add additional aspect और extend a point similarly likewise in the same way furthermore moreover besides किसी बात का कोई विपरीत पहलू देने के लिए टू एक्सप्रेस कंट्रास्ट अगला पॉइंट दिया है हाउएवर नेवरदलेस येट स्टिल ठीक है थॉट नहीं, गलत दिया है, दो होना चाहिए T H O U G H ये थॉट नहीं। स्पेलिंग मिस्टेक है बेटा। ये दो T H O U G H all though in ये क्या लिखा है? इन स्पाइट होना चाहिए। S P I T in spite of गलती ज़्यादा है। इन स्पाइट ऑफ़ ठीक है? डिस्पाइट यद्यपि इसके बावजूद। क्या? हाँ? कल कॉम्प्रहेंशन दे देना बच्चों को। हाँ शुरुआत करना महात्मा गांधी वाला राइटिंग वाला कॉम्प्रहेंशन राइटिंग स्किल्स वाला कॉम्प्रहेंशन पीटी वाला नहीं। जो बड़े बड़े पैसेज है ना पूरा, वो देना है बच्चों को। महात्मा गांधी वाला शुरुआत दिखा दिखा देना हमको। कल बैच बारह बजे चले गए। एक बजे का टाइम खत्म हो गया, बारह बजे चले सारे बैच। दस बजे, फिर बारह बजे, फिर शाम को छह बजे।
ठीक है? तो though although in spite of despite यद्यपि बावजूद, ठीक है बच्चे? थॉट नहीं है, दो, ठीक है ना? टू शो कॉज कारण बताने के लिए due to owing to because of on account of because since as for क्योंकि टू इंडिकेट अ रिज़ल्ट परिणाम बताने के लिए hence therefore as a result so अतः परिणाम, ठीक है? तो ये सारे पॉइंट्स जो हैं, आपको ये लिंकिंग वर्ड है, जो एक दूसरे से एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से जोड़ने का प्रयास कराएगा। इसके माध्यम से आप जोड़ सकते हो, लिख सकते हो। ये हिंट है, ये हेल्प है, जो डेवलप करेगा धीरे धीरे एक दिन में नहीं होगा। लेकिन आपके पास ये समझो कि खजाना चला गया है, उसको धीरे धीरे आप बढ़ाओगे तो बढ़ जाएगा। हम्म? In spite of speak spite S P I T कर दो। स्पीक ऑफ़ नहीं होगा spite S P I T in spite of यहाँ पे T H O U G H दो हो जाएगा। L T H O L दो इन स्पाइट ऑफ़ डिस्पाइट ठीक है ना? ठीक है? तो ये ऐसे लिखने के लिए इतनी चीज़ों की आवश्यकता पड़ेंगी। अब इसका परिणाम यह है कि जैसे आप लोग मान लिख रहे हो तो कोशिश करना कि किसी चीज़ पे ऐसे आप लिख के मुझे दिखाओ, एक आध ऐसे लिखो, ठीक है? टॉपिक दूँ मैं? लिख पाओगे? हैं? सबसे हल्का टॉपिक दूँ जो तुमको बिल्कुल सोच सकते हो। अभी नहीं मतलब कल लिख के ले आओ घर पे से। हाँ?
किस पे लिख सकता है बोलो? जिसमें तुम तुम्हारा पेन चले। जैसे कोई ऐसा दे दूँगा, कल चला तो लिख नहीं पाओगे। हैं? नहीं लिख पाएगा, पेन चलेगा ही नहीं। नहीं लिख पाएगा। अच्छा ऐसा कुछ सिस्टम पे लिखो ना, जैसे डॉरी सिस्टम लिख पाएगा, डॉरी सिस्टम, जिसमें पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर छुपा हो। जिसमें प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर छिपा हो, पेन वही चलेगा तुम्हारा। और डॉरी तुम लोग हर आदमी लेना चाहता है, जानता है। क्योंकि सिस्टम है। तो तुम्हें देखना यह है कि सिस्टम गुड है या बैड है। तो अब तुमको जो बच्चा लेने वाला हो उसको अच्छा बहुत अच्छा है सर, है ना? और जो लिखेगा कि नहीं सर, नहीं लेना चाहिए तो बुरा है। अच्छा ऐसी पूछना चाहता हूँ, नहीं, ऐसी जाना चाहता हूँ तुम लोगों से। तुम लोग डौरी दहेज लेना चाहता है, नहीं लेना चाहता है? ऐसी पूछना चाह रहा हूँ मैं। मैं ऐसी पूछना चाह रहा हूँ, मैं तो ऐसी मेरा ओपिनियन है कि तुम लोग दहेज के पक्ष में हो, लेना चाहते हो, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? अच्छा इसमें से इतने बच्चों से कितने चाहते हो डोरी ले, लेना चाहिए? यहाँ तो एक दो तीन चार पाँच। अच्छी बात लेना चाहते हो। अब मुझे ये बताओ क्यों? नहीं ठीक है नहीं ठीक है। डो, डो, तुमने कहा कि डो, डोरी लेंगे। अब सोचोगा नहीं मेरे बात सुनो। तुमने बोला
हाँ सर बोलिए ना।
तो तुमने बोला कि मुझे डोरी चाहिए। तो अगेन क्वेश्चन पूछा क्यों चाहिए तुमको डोरी?
अच्छा सर आप बता सकते हैं कि बिहार में जिसके पास कुछ नहीं रहेगा पैसा मिलेगा उसको?
हाँ।
कोई पूछेगा? वो बिहार में आपके पास दौलत है
हाँ ये बोला।
दौलत ऐसे तो हम
हाँ ये बोला ये बोला। हाँ ये दो देना दो देना। ये परसों देना। चलो नहीं छोड़ो। अब तुम आपस में नहीं पूछो मुझसे पूछो। अब प्रश्न उठता है कि तुमको डौरी लेना चाहते पाँच सात बच्चों उठाया हाथ। और जो बच्चा नहीं उठाया अब अब मुद्दा ये है कि लेना क्यों चाहते हैं? मुद्दा ये बात उठा। तो तुम कहा कि सर हम धनाढ़ व्यक्ति के बेटे हैं, हमारे पास संपत्ति पूरा है, हम काबिल हैं तो दहेज लेंगे। कहना चाहते हो ना तुम? नहीं, बात।
अब देखो, सोचो, मैं बताता हूँ। अब तुम लोग मेरे शिष्य हो, तुम लोगों को क्या करना चाहिए बता रहा हूँ तुम लोगों को। अब सोचो बात, लेना लेना साइड करो उसको। अब मैं जो कह रहा हूँ वो सुनो बात को। अब जो मैं शिक्षा दे रहा हूँ सुनो बात, क्या करना चाहिए, ठीक। अब देखो दो पक्ष है समाज, ये दो पक्ष हो गया। अब आपको समाज चलाना है आगे, देश बढ़ाना है आगे, आपको समाज में आगे बढ़ना है, बढ़ाना है, राइट। तो सबसे पहला ये देखो कि आप एक मेल हो या फीमेल है, राइट। अब मेल फीमेल बना किस लिए है? ताकि समाज को और अगली पीढ़ी को बढ़ाने के लिए मेल फीमेल का निर्माण किया गया। अभी मैं सोचो कि आप अमीर गरीब हो, सोचो उसको, इसको साइड कर दो। आप एक आदि मानव हो और आप एक पुरुष हो, एक महिला है। इन दोनों को इसलिए किया गया, संपत्ति को साइड कर दो ताकि समाज आगे बढ़ पाए, मतलब जनसंख्या बढ़ाया जा सके, आपका वंश आगे बढ़ सके, इसलिए शादी की जाती है। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? इस कॉन्सेप्ट लेकर के दोनों की सहभागिता इक्वली पार्टिसिपेटेड है 50%, यानी आपके बिना महिला अधूरी और महिला के बिना आप अधूरे। तो दोनों क्या हो गए? पिलर हो गए। एक बिल्डिंग के दो पिलर हो गए ना, अभी दो पिलर है, राइट, पहला कॉन्सेप्ट। तो आप देखो कि ये महिला आपके लिए सुयोग्य है कि नहीं। एक होता है योग्य और सुयोग्य, योग्य है या नहीं है। तो सबसे पहला चीज क्या ढूंढो? सुयोग। और आप ढूंढो क्या आप सुयोग्य है या नहीं है। दो चीज हुआ क्या समाज में आज पतन क्यों हो रहा है? अगर मान लो दहेज नहीं दिया तो वहां टेंशन हो रहा है कि समाज दहेज नहीं दिया, झगड़ा हो रहा है, दहेज कमजोर है तो नहीं दिया। अब क्या है, क्या करना चाहिए वो सुनो बात को। अब होता क्या है कि महिला चाहे पुरुष जो भी होता है, महिलाएं के घर में माता पिता बचपन से सोचते हैं कि हमको इसको देना है, गार्जियन खुद सोचता है हमको देना है और पुरुष सोचता है हमको लेना है, राइट। तो आपको क्या करना चाहिए कि आपको पहला वर्ड डिमांड नहीं करना चाहिए कि हमको 10 लाख 20 लाख 50 लाख करोड़ चाहिए। पहला चीज डिमांड नहीं करना चाहिए, पहला शब्द। अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि महिलाओं का जो आर्थिक है वो अपने घर, पिता के घर में इक्वल हिस्सा मिलेगा। कर दिया, क्यों कर दिया पता है क्यों? इसलिए कर दिया क्योंकि महिलाओं पर अत्याचार ज्यादा हो रहे थे। महिला को पति निकाल दिया, सासू निकाल दिया, महिला कहाँ जाएगी? बस लो। अब हम लोग जो दहेज लेते हैं, क्यों लेते हैं? क्योंकि महिला को हम वस्तु मानते हैं और महिला को हम कम मानते हैं, ठीक। अब जरा गौर फरमाओ कि महिला अगर आपके लिए इक्वली पार्टिसिपेट कर रही है, 20 साल 25 साल रह के दूसरे घर से आपके घर में आपको संवारने के लिए अगर वो जॉब करती है तो अलग स्थिति है, अगर जॉब करती है तो आपको आर्थिक रूप से स्ट्रांग कर रही है, आप भी कमा भी कमा रही है, आर्थिक भी और मेंटली भी पीस भी कर रही है, और आपको समाज उत्थान कर रही है, आपके घर को संवार रही है, आपको देख रेख कर रही है, आपकी मदद कर रही है, और आप उससे डिमांड कर रहे हो ऊपर से पैसे का, तो ये एक अनीति है, एक गलत बात है। इसलिए दहेज का डिमांड नहीं करना चाहिए। हाँ बोलो। हाँ, अब सुनो, अब उतना, उ, उ, क्या है कि अब इसके गार्जियन जो है, महिला गार्जियन, वो अपने बेटी को पाला है, तो वो चाहते हैं कि मेरी बेटी को तकलीफ ना हो, ये बात है, दुख तकलीफ ना हो, तो हम अपने बेटी को पचास सोफा दे दें, दस फ्रिज दे दें, अपने अपने बेटी के नाम से बीस लाख जमा कर दें। अब समझो कि वही बेटी आपकी जब पत्नी बन जाएगी तो स्टार्टिंग में साल दो साल शासन होता है, उसके बाद आप देखना कि वही बेटी तुम्हारे ऊपर शासन करती है, करती है ना, करती है ना, वही बच्चा तुम पर शासन करता है, राइट, ऐसे पापा ऐसे करो, है ना, तो वो हो जाता है, तो समाज का आपका अंग बन जाती है वो। तो जब अंग बन जाती है, लेकिन वही एक कड़वाहट अगर तुमने उसे दिया तो कड़वाहट उसके दिल में हमेशा रहेगा, जीवन तक रहेगा, और वो अपने बच्चों को सुनाएगी कि तुम्हारे पापा तुम्हारे दादी हमको मारते थे, हमको दहेज के प्रताड़ित करते थे, तो बच्चों क्या कुपोषित जाएगा, एक, एक अलग दिमाग में जाएगा, कुंठा जाएगा, नेगेटिव जाएगा, तो वो आपके पर्सनालिटी के लिए अच्छा नहीं है। इसलिए आप ऐसा योग्य बने कि आप डिमांड ना करें, आप खुद ही अगर मिलता है तो क्यों बताता हूं, आप इतने काबिल बने कि आप महिलाओं का उद्धार करें, महिलाओं का उद्धार करें, कि काबिल बनिए आप, कि आप जैसे मान लो आप डीएम बन गए, तो अगर आपकी डीएम में शादी नहीं होती है तो ऐसा सुयोग्य लड़की ढूंढिए जो आपको उस लायक समझती हो, क्योंकि आज इंडिया में डाइवोर्स का रेट बढ़ रहा है ज्यादा, डाइवोर्स का औसत बढ़ रहा है। अभी जो है हमारे एक जानने वाले महिला जो थी वो टीचर थी, वो क्या हुआ कि शादी की, अब शादी कर ली, उसके माता पिता ने शादी कर दिया, अब शादी कर दिया, अब उसका पति था, बोला कि हम प्राइवेट जॉब करते हैं, ठीक, दहेज भी दिया। अब वो महिला तीन चार पांच लाख महीने कमा भी रही थी, तीन चार पांच लाख महीने, और शादी कर दिया, और उसका पति निकल गया नल्ला, दिन रात दारू पी के पड़ा हुआ है, दिन रात पी के पड़ा हुआ है। अब उसको क्या किया, छोड़ने पे आतुर हो गए, लड़की खुद उसको छोड़ रही है, समझ पा रहे हो ना। तो कहने का सेंस ये है कि जब तक दोनों पिलर स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आपका घर परिवार नहीं चलेगा। और दहेज के जब, जब मांगोगे तो लड़की भी तुम पर चढ़ करके आएगी कि हम दहेज देकर के आए तुम कुछ कर नहीं सकते मेरे को।
समझो ना? और अगर आप दहेज नहीं लोगे, क्या कहोगे? भाई मेरे पास सब कुछ है, तुम्हारे दस लाख रुपया से मुझे कुछ होना जाना नहीं है तो जीवन भर के लिए तुम्हें क्या होगा? एहसान। और वो महिला तुमको क्या करेगी? सम्मान करेगी, तुमको इज़्ज़त देगी। पति, क्योंकि मेरा पति कितना योग्य है कि हमसे पैसा डिमांड नहीं किया। समझ पा रहे हो ना? ये चीज़। हालाँकि गाँव में लोग जाता है, पहले क्या होता, शादी किया, एक साइकिल मिल गया, एक रेडियो मिल गया, एक गाड़ी मिल गया, समझ ना, एक मोटरसाइकिल मिल गया। अब अब क्या होता होगा, अब एक कार मिल गया, मान लो थोड़ा सब हो गया, कार मिल जाएगा ही होगा जी, एक कार मिल जाएगा, दस बीस लाख रुपए मिल जाएगा। अब सोचो एक डीएम शादी कर रहा है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वो, और एक करोड़ रुपए ले ही लिया वो। कल्पना करो कि एक करोड़ दहेज ले ही लिया, एक डीएम के लिए एक करोड़ रुपया क्या है? तो उसको तो नहीं लेना चाहिए ना, लेना चाहिए पैसा उसको नहीं, तो उसके लड़की का अपने आप दे दिया उसको, उसे क्या पैसा, एक समय को पैसा क्या होता है? आप उसके पैसे पे क्यों मर रहे हो? आप ऐसा बना लो दोनों मिलकर के कि पैसा पैदा कर लो। इसे दहेज का डिमांड नहीं करना चाहिए, मेरा सिद्धांत यही है, न लीजिए न दीजिए। हाँ, अब बढ़ावा किसको दीजिए? तो बढ़ावा दीजिए love cum arrange marriage. Love cum मतलब यह हुआ कि आप पहले से परिचित रहिए, लेकिन शादी हमेशा कीजिए अरेंज मैरिज, प्रेम विवाह मत करिए, क्योंकि प्रेम विवाह में सिर्फ़ दो ही बच्चा जानता है और उसमें टूटने का डर ज़्यादा होता है। देती भी है और देता भी है। हाँ, नहीं करता, दोनों आदमी करता है। तो लव मैरिज शादी नहीं करना चाहिए, मैरिज नहीं करना चाहिए, लव करो, उसको आप अरेंज बदलिए, बात समझो ना। सब काम करिए, लेकिन शादी जो होता है, शादी एक बंधन जब बंधना होता है तो उसमें आप अलर्ट हो जाइए, समझ हो ना, अलर्ट हो जाइए। हाँ हाँ, क्योंकि शादी का मतलब है आपको लाइफ टाइम जीना है, तो सब धोखे में काम मत करिए। और अगर तुम्हारे पास खाने खिलाने को नहीं है तो मैं तो सलाह दूँगा शादी करो ही मत, जब तक कि तुम सेटल ना हो जाओ, चाहे लड़की सेट हो चाहे लड़का सेट, मतलब पैसा आना चाहिए घर में जिससे कि पेट में भूख ना बचे। कहने सेंस है। हाँ? कोई खैर तुम लोग डीएसएल में आ गए तो भूखे तो नहीं मरेगा, ये तो है बात। ठीक है, तो आज इतना ही, कल मिलते हैं हम लोग, बाय बाय, टेक केयर। कल चलेगा हम लोग कैसे क्लास।